हेलो 3N फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और बढ़िया होना भी चाहिए। काफ़ी लॉन्ग टाइम हो गया, काफ़ी वेट हो गया और काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मुझे तुम लोग को बतानी है। तो देखो, ऐसा था कि तुम लोगों में से काफ़ी सारे लोग ये पूछ रहे थे कि ऑपरेशन का क्या हुआ, तो ऑपरेशन कैंसिल कर दिया, डॉक्टर ने ऑपरेशन नहीं किया। हार्ट पंपिंग टेन परसेंट पे आके रुक गई थी, तो डॉक्टर ने बोला अब इससे ज़्यादा नीचे तो अब कुछ जा ही नहीं सकता, अगर ऑपरेशन करते हैं तो भगवान ना करे कि ऐसा हो कि ऑपरेशन पूरा ही ना हो पाए। तो हो गया फिर, रिस्क कौन ही लेता, तो ऑपरेशन बीच में ही क्विट कर दिया, कहा कि छोड़ो यार ऑपरेशन ऑपरेशन नहीं कराते। फिर हो गया, कल आए हैं यहाँ पे वही साढ़े नौ दस बजे के आसपास आ गया था घर। मन था नाइट में वीडियो बनाऊं लेकिन जुकाम हो गया, तो अभी भी नाक आक पूरा बंद है, बट मस्त चाय वाय पी है, गरम गरम पानी पिया है और अब बैठ गया हूँ वीडियो बनाने के लिए। तो चलो, मुझे याद नहीं है पिछला एपिसोड क्या था, तो थोड़ा सा देख लेता हूँ पिछला एपिसोड क्या था। हाँ, जो यान एक जगह पर घुस गया था, एशियन बैटल एरिना। हाँ याद आ गया, याद आ गया। जॉन की फाइट एक बंदे के साथ हुई थी जो ब्लैक शैडो करके था। उससे जॉन की जो फाइट हुई थी वो इसलिए हुई थी क्योंकि जो यान को चाहिए था स्पिरिट फ्रूट, और स्पिरिट डिवाइडिंग फ्रूट उस बंदे को भी चाहिए था। हालांकि जॉन उसे हासिल कर लेता है और इस बंदे को पीट कर भगा देता है, लेकिन बंदा फुल गुस्से में होता है। जिसके बाद जो यान सेंटर हॉल की तरफ जाना शुरू कर देता है। सेंटर हॉल की तरफ जाते हुए जॉन देखता है कि हॉल में काफी भीड़ है और सेंटर में कुछ ब्लैक फिगर्स खड़ी हुई हैं, जिन फिगर को देखकर जॉन थोड़ा सीरियस होता है क्योंकि उनमें से वही बंदा था जो कि ब्लैक शैडो था। वो अपने ब्रदर से कहता है, ब्रदर यही वो बंदा जो हमसे फ्रूट छूना है। जो देखकर उसका ब्रदर कहता है अभी नहीं लड़ेंगे, अभी थोड़ा सा यहाँ पे विंग चैंग और जिनवैंग है, ये लोग हमारे लिए थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, इसीलिए अभी मामले को आराम से टैकल करते हैं। जिसके बाद ये सांग करके जो ब्रदर था वो इन दोनों से बात करते हुए कहता है कि आज तो ये इनहेरिटेंस हम ही लेकर जाएंगे, इसीलिए मैं तुम लोगों से कहना चाहूंगा कि बेकार में हमारे मामले में टांग मत अड़ाओ, बदले में मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ तुम्हारे एरिया में तुम्हारे फुल कंट्रोल और पावर को बढ़ाने के लिए। जो देखकर जिनबैंग और विंग चैन तुरंत ही कहते हैं, अबे जान, अबे चूतिए, किसे ज्ञान दे रहा है, तू जानता भी हम कौन है, हमारा क्लेन तुमसे नहीं डरता और हम यहाँ पे तुम्हें आसानी से ये चीजें ले जाने नहीं देंगे। जो देखकर सांग तुरंत ही कहता है, ऐसा लगता है कि तुम कुछ ज्यादा ही इगोइस्टिक हो रहे हो, क्योंकि तुम लोगों की पावर यहाँ पे सेवन स्टार के लेट स्टेज पर पहुंच चुकी है, लेकिन अगर मैं बात करूं तो मेरी नजर में तुम लोग सेवन स्टार के लेट स्टेज के सबसे घटिया वॉरियर्स हो, जो मेरी नजर में कुछ भी नहीं। जबकि मैंने सेवन स्टार पे जब एंटर किया था मेरी तब की पावर भी आपकी अभी की पावर से ज्यादा थी। जिसके बाद सांग ने अपने ऑरे को एनालाइज किया था जो वास्तव में लेट स्टेज सेवन स्टार के वॉरियर से ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा था। तो एपिसोड में मुझे लगता है कि मैंने यहीं कहीं एंड किया था, तो अब तुम लोग देख लेना। तो आओ शुरू करते हैं इस एपिसोड को। तो एपिसोड शुरू होता है जस्ट वहीं से जहां पे हम देखते हैं कि हेसांग अपनी बॉडी के पावरफुल ऑरे को एनालाइज करता है जो कि लेट स्टेज सेवन स्टार के बॉडी से ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। साथ ही उसकी बॉडी और एक्यूपंक्चर पॉइंट से निकलने वाली गोल्डन लाइट को देखकर जो यान यहाँ तक कि बाकी सब भी हैरान हो चुके थे। साथ ही जोयान ने यहाँ पे हॉल के स्टैचूज में भी कुछ अजीब महसूस किया था। इस समय जोयान ने देखा था कि जो हॉल के सभी स्टैचूज थे वो सेंटर की तरफ आकर अटैक कर रहे होते हैं, मानो जैसे ये सभी जिंदा हो चुके हों। और सभी स्टोन स्टैचू से रिलीज होने वाला जो ऑरा था वो सेवन स्टार डाउडी से भी बिल्कुल भी नहीं था। तभी विंग चैंग और जिनबैंग दोनों ही चिल्लाते हुए कहते हैं, जल्दी पीछे हटो।
दूसरी तरफ बाकी सभी लोगों ने भी जब ये देखा होता है सीन, तो अचानक ही उनका दिल धड़क उठा होता है, क्योंकि उन्होंने देखा था दो स्टोन स्टैचूज हॉल के एंट्रेंस और एग्जिट गेट के पास जाकर खड़े हो गए थे और दरवाजे को कसकर लॉक कर दिया था। ऑब्वियसली ये सब लोग समझ गए होते कि ये सिर्फ एक जाल था जिनमें उन्हें फंसा लिया गया है और जो कोई भी उस लाइट सील या शैडो को टच करेगा या यहाँ से वहां करेगा वो इस जाल के अंदर गिर जाएगा। और क्योंकि सांग और उसके जो चार चूतिए लोग थे उन्होंने उस नेट को टच किया था, जिसके कारण यहाँ पे जो बैकलेस था वो ये हुआ कि यहाँ का नेट या फॉर्मेशन एक्टिवेट हो गई, जो कि ऑब्वियसली यहाँ पे एंटर हुए हर एक पर्सन को मारने के लिए काफी थी। जोयान भी इस टाइम पे इस सीन को देखकर थोड़ा सा सीरियस हो चुका होता है, क्योंकि यहाँ पर दर्जन भर स्टोन स्टैचू सभी की पावर सेवन स्टार के लेट स्टेज पर ये लाइनअप अपने आप में इतना स्ट्रॉन्ग था कि किसी को भी हैरान और परेशान कर सकता था। जो यान की नजर यहाँ पे चैन गैंग पर पड़ती है, जो ने देखा था चैन गैंग और बाकी के सभी लोग हॉल से बाहर निकल चुके थे, जो देखकर जो यान को थोड़ा सा रिलैक्स महसूस होता है, क्योंकि वो लोग हॉल के बाहर थे, यानी कि वो लोग सेफ थे, जिसके कारण जोयान अपने ध्यान को डाइवर्ट होने से बचा सकता था। और इन स्टोन स्टैचूज के साथ फाइट करते हुए जोयान हल्का सा भी डाइवर्सन नहीं चाहता था। तभी चैन गैंग तुरंत ही कहता है, जोयान। अदर लोग जो पैलेस के बाहर खड़े थे वे सभी सीन को देखकर डरे हुए होते हैं और इन स्टोन स्टैचूज को देखते हुए दोबारा हॉल के अंदर एंटर होने की उनकी हिम्मत नहीं हो रही होती। वो केवल बाहर से क्यूरियस होकर चिल्ला ही सकते थे। तभी जो यान स्टैंड स्टैचूज के गैप से चैन गैंग की ओर इशारा करता है। जब चैन गैंग इसे देखता है तो उसके इंप्रेशन बदल गए थे, क्योंकि सीधे तौर पर जोयान ने कहा था कि अगर यहाँ पे कुछ भी सिचुएशन बदलती है तो वो तुरंत ही यहाँ से अकेले निकल जाए। जो सुनकर दांत पीसते हुए चैन गैंग एक पल के लिए झिझकता है और अपना सिर हिला देता है, क्योंकि अगर वो यहाँ पर रुकेगा तो भी वो जियान की कोई मदद नहीं कर पाएगा, बल्कि वो जियान के लिए एक बोझ बन जाएगा। चैन गैंग और अदर लोग जब धीरे धीरे पीछे हट रहे होते हैं तो जियान भी अपना सिर घुमाकर मेन हॉल की तरफ देखता है, जहां इस टाइम पे सिचुएशन अब कुछ हद तक सीरियस हो गई थी। मेन हॉल पर इन स्टैंड स्टैचूज को एरिया को घेरते हुए देखकर जियान थोड़ा सा हेल्पलेस महसूस कर रहा होता है। बेशक इस टाइम पे हॉल में अदर लोग के चेहरे के इंप्रेशन भी अच्छे नहीं थे, यहाँ तक कि सेवन स्टार के लेट स्टेज के जो स्ट्रॉन्ग वॉरियर थे वो भी यहाँ काफी उदास दिख रहे होते हैं। लेकिन इस टाइम पे वे थोड़ा सा नाराज भी थे। उन्होंने देखा था उनके आसपास लगभग 15 स्टोन स्टैचूज है और भले ही एक्सपीरियंस के मामले की बात ना की जाए, केवल सेवन स्टार के पीक लेवल की पावर किसी को भी पीछे हटाने के लिए और डराने के लिए काफी होगी। तभी अचानक एक आवाज आती है, ब्रदर जियोयान, अगर हम एक दूसरे के साथ आ जाएं तो मुझे लगता है कि हम बेहतर हालत में होंगे। और ये जो आवाज इस टाइम पे आई थी लिंगयुन सेक्ट से लिंगजी, डोंग हुआंग सेक्ट से ए ए की होती है। ये दोनों भी काफी होशियार पर्सन थे और इन्हें पता था जियान जैसा दिखता है वैसा है नहीं, और उनके साथ अगर जो यान होगा तो ऑब्वियसली ये आगे बढ़ने का एक और अच्छा तरीका होगा। दूसरी तरफ ये दोनों ये भी जानते थे कि जॉन जितने स्ट्रॉन्ग बंदे से फाइट कर सकता है उतने स्ट्रॉन्ग बंदे से फाइट तो शायद ये लोग भी नहीं कर सकते, इसीलिए जो यान का इनकी टीम में होना इनके लिए पूरी तरीके से प्रॉफिट की बात थी। प्रेजेंट टाइम पे ये जो हॉल होता है, बिड़ू लोग ये तीन पार्टियों में डिवाइडेड था, जहाँ एक तरफ़ जोयान और तियानहान सिटी के लोग थे, दूसरी तरफ़ जुआन बिंग सेक्ट और जिंग युआन सेक्ट के, और तीसरा और अंतिम डेमन स्पिरिट सेक्ट। हालाँकि यहाँ पे सभी लोग अलग अलग टीम के हैं, लेकिन इन्हें सबसे पहले जिस चीज़ के बारे में सोचने की ज़रूरत थी वो लेट स्टेज सेवन स्टार के स्टैंड स्टैचूज थे। साथ ही हॉल का जो कंडेंस्ड स्ट्रॉन्ग एटमॉस्फेयर होता है, वो लॉन्ग टाइम तक नहीं रहता। ये स्टोन स्टैचू ज़ोर ज़ोर से हिलते हुए गड़गड़ाहट वाले कदमों के साथ हॉल के अंदर मौजूद लोगों की तरफ़ दौड़ पड़े होते हैं। और शायद इसीलिए था कि जुआन और अदर लोगों को सबसे कम खतरा था, क्योंकि ये लोग हॉल के सेंटर की तरफ़ नहीं थे। लेकिन चाहे कुछ भी हो, अगर यहाँ बैटल होती है तो कोई भी यहाँ पे बच नहीं पाएगा। हालाँकि सेवन स्टार डाउडी लेवल के लेट स्टेज के दो स्टोन स्टैचू जो यान और अदर लोगों की तरफ़ भी दौड़ते हैं। साथ ही लिंगजी और डोंग हुआन सेक्ट और लिंग युआन सेक्ट के लोगों को डराने के लिए पर्याप्त थे। तभी जुआन कहता है, ठीक है, एक को मैं रोकता हूँ और दूसरे को तुम दोनों के ऊपर छोड़ दिया जाएगा। बाकी के लोग, आप लोग यहाँ से थोड़ा पीछे हट जाओ। स्टोन स्टैचूज को देखते हुए जो बड़ी तेज़ी से आ रहे थे, जुआन अपना घुमाता है सिर और लिंगजी और ए ए की तरफ़ देखकर चिल्लाता है, जो देखकर वो दोनों एक्साइटेड होते कहते हैं, बहुत अच्छे, फिर हम इनसे निपट लेंगे। आखिरकार जॉन को अकेले एक स्टोन स्टैचूज के साथ फाइट के लिए कॉन्फिडेंट देखते हुए लिंगयुन सेक्ट से लिंगजी और डोंगहुआंग सेक्ट से ए ए दोनों ने अपने दांत पीस लिए थे। आखिरकार दोनों की बार सेवन स्टार के स्टार्टिंग लेवल पर थी, जबकि जो यान सिक्स स्टार पर, जबकि वो अभी भी अपनी इस पावर को लेकर कंफर्म नहीं थे कि क्या वो इस लेवल के बंदे को रोक पाएँगे। वो केवल यही प्रार्थना कर रहे थे कि अदर जो स्टोन स्टैचू है वो उनकी तरफ़ अभी ना दौड़े। दूसरी तरफ़ जॉन और ज़्यादा बकवास नहीं करता और अपने वाले स्टोन स्टैचू की तरफ़ बढ़ जाता है। साथ ही अपनी अजीब सी बॉडी मूवमेंट टेक्निक का यूज़ करते हुए जॉन उसके अगल बगल ऐसे गायब हो रहा होता है, मानो जैसे जॉन यहाँ पे टेलीपोर्ट कर रहा हो। इसी टाइम पे लिंग सेक्ट से लिंगजी और ए ए भी दूसरे वाले स्टोन स्टैचू की तरफ़ जा चुके होते हैं। उनकी जो फिस्ट होती है ट्विस्ट होते हुए इन स्टोन स्टैचूज को हिट कर रही थी। दूसरी तरफ़ जो यान अपने फिस्ट को घुमाते हुए सीधा इस स्टोन स्टैचू के ऊपर अटैक करता है। दूसरी तरफ़ स्टोन स्टैचू की फिस्ट भी जो यान की तरफ़ आ रही थी और अपने साथ एक स्ट्रॉन्ग एयर वैक्यूम भी लेकर आ रही होती है। इस टाइम पे जॉन की जो बॉडी थी वो पूरी तरीके से गोल्डन लाइट से कवर हो चुकी होती है, जो बारबेरियन बॉडी टेक्निक थी, जिसका ये और जो यान को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग महसूस करा रहा होता है। लेकिन इस टाइम पे जो अटैक जोयान की तरफ़ आ रहा था उससे जॉन को अपनी स्किन पे हल्का हल्का पेन महसूस होता है। अगर जो यान की जगह यहाँ पे कोई भी सेवन स्टार का भी डाउडी वॉरियर होता तो ये एयर अटैक उसे आसानी से मार सकता था या कि उसकी बॉडी के चीथड़े उड़ा सकता था। हालाँकि जॉन का स्टोन स्टैचू का सामना करने का कोई इरादा नहीं था। उसने स्टोन स्टैचू के खतरनाक अटैकों से लगातार बचने के लिए अपनी सुपर स्पीड पर भरोसा किया होता है। हालाँकि उसने वाइल्ड एयर के फ्लैक्चुएशन को देखते हुए उसके अटैकों से डॉच तो करता है, बट जोयान की बॉडी में हल्की हल्की चोटें आ रही होती है, जिसने जॉन को एक स्ट्रॉन्ग प्रेशर महसूस कराया था। लेकिन जैसे जैसे जॉन को चोटें लग रही थी, उसकी स्किन की चारों तरफ़ की गोल्डन लाइट और ज़्यादा कंडेंस होती जा रही होती है। अभी का ये जो मेन हॉल होता है चारों तरफ़ से कैओसफुल सीन से भरा हुआ होता है, हर जगह टक्कर की आवाज़ें और बैटल की आवाज़ें आ रही थी। Juan Bing sect, demon spirit sect और जिंग युआन सेक्ट के लोग यहाँ वहाँ लड़ रहे होते हैं, सभी ने अपनी एनर्जी अनलेस करके रखी हुई होती है। साथ ही सभी लोग इन स्टोन स्टैचू से इतना ज़्यादा उलझे हुए होते हैं कि किसी के मन में कोई भी दूसरा थॉट आ ही नहीं रहा था। लेकिन सभी लोग जानते थे कि अगर यही सिचुएशन बनी रही तो कुछ देर बाद वो लोग सबसे खराब सिचुएशन में होंगे। आखिरकार वो सभी लोग ह्यूमन थे जो कि थक जाएँगे, लेकिन ये स्टोन स्टैचू है जिन्हें थकने की कोई ज़रूरत नहीं, ये कंटिन्यूअसली फाइट कर सकती है। जो यान यहाँ पे जुआन थोड़ा सा हवा में होता है। दूसरा सेवन स्टार के लेट स्टेज का जो स्टोन स्टैचू होता है, जुआन बड़ी मुश्किल से उसके फिस्ट अटैक से बचा था। और जो यान की जो नज़र होती है वो हॉल के सेंटर बॉल पर टिकी हुई थी। जुआन ने सेंटर वॉल को देखा था जहाँ पे एक स्टैंड स्टैचू होता है, लेकिन ये स्टोन स्टैचू बाकी के स्टोन स्टैचू से थोड़ा अलग लग रहा था, जो देखकर जुआन तुरंत ही एक तीर की तरह हॉल की तरफ़ उड़ता हुआ सीधा ही उस स्टोन स्टैचू के सामने आ जाता है और बिना किसी हिचकिचाहट के उस स्टोन स्टैचू पर ज़ोर से एक फिस्ट अटैक करता है। जुआन की फिस्ट अटैक से गोल्डन लाइट निकल रही होती है और जैसे ये फिस्ट अटैक उस स्टैचू से टकराता है उसके चारों ओर दरारें आ चुकी थी और वो एक धमाके के साथ फट जाता है। और अगले ही पल बाकी की जो स्टोन स्टैचूज थी, देखते ही देखते उनकी बॉडी में अचानक ही लाइट ग्लो होने लगती है और वो सभी की सभी अचानक ही रुक गई होती है। वापस से जैसे ये स्टोन की बन चुकी हो, इस सीन को देखकर हर कोई हैरान हो गया था। उनकी आँखें तेज़ी से निकलने वाली उस लाइट के ग्रुप को देखने लगती है। तभी जॉन कहता है ये वास्तव में एक एनर्जी कोड है। जॉन ने यहाँ पे अजीब से उड़ते हुए लाइट को देखा होता है तो जॉन काफ़ी खुश था और तुरंत ही वो उसे उकड़ उड़कर पकड़ लेता है। जो देखकर जॉन कहता है अब मुझे यह एनर्जी कोड मिल गया, अब यह मेरा है। हालाँकि इस लाइट कोड की जो प्रेजेंस थी वो काफ़ी अचानक थी, लेकिन इसकी प्रेजेंस ने सभी लोगों के ध्यान को अट्रैक्ट किया था और तुरंत कई आँखें अचानक ही सभी की तरफ़ देखने लगती हैं। यहाँ पे सभी की आँखें सिकुड़ रही होती हैं और लाइट ग्रुप झटपटा रहे होते हैं। इन लाइट ग्रुप के भीतर ब्लू रेड स्टोन घूम रहे होते हैं और एक अजीब सी लहर फैल रही होती है जिसने लोगों को और उनके दिल को हिला दिया होता है। सभी लोग उस स्टोन को देखते हुए तुरंत ही कहते हैं, मिस्टीरियस स्टोन, लाइफ और डेथ स्टोन। जो ये सांग होता है, जो सेवन स्टार के लेट स्टेज पर था, अचानक ही उसने यह कहा होता है। वो तुरंत ही कहता है मुझे पता है कि यहाँ ये किसका टॉम्ब है। ये एक ग्रेट स्ट्रॉन्ग एंसेस्टर का टॉम्ब है जो कि लाइफ डेथ स्टोन का यूज़ करते थे। ये जो स्टोन है ये लाइफ दे सकता है, क्योंकि ये स्टोन यहाँ पर है तो फिर लाइफ और डेथ कॉफिन भी यहाँ पे होगा जो लोगों को वापस से रेनकार्नेट कर सकता है। जैसे ये सांग के बड़ा होते बिना किसी अपवाद के हॉल में मौजूद सभी लोगों के कान गूंज उठे होते हैं। वे सभी एशियन बैटल एरिना और सांग की रेपुटेशन को जानते थे, यानी उस एशियन ग्रेट डू एंसेस्टर लेवल के वॉरियर सांग को, जिसका ये टॉम्ब था। तो ऐसे स्ट्रॉन्ग पर्सन के टॉम्ब में बहुत सारी अच्छी चीज़ें होनी चाहिए और क्योंकि ये magical stone life death stone है तो ये एक और अच्छी चीज़ थी। हर किसी के दिमाग में एकदम आग जल गई होती है। हालांकि सभी लोग इस स्टोन को लेने के लिए आगे बढ़ रहे थे, लेकिन ऑब्वियसली हेसांग इसे देखकर काफी नाराज हो जाता है कि कोई भी इस स्टोन को कैसे ले सकता है, जबकि वो यहाँ पर खड़ा था। दूसरी तरफ जो यान वो इन सभी को इस स्टोन की तरफ बढ़ते हुए देखकर अचानक ही हंसता है, क्योंकि जोयान इस लाइट के ग्रुप के काफी ज्यादा क्लोज था, या बोले सबसे ज्यादा क्लोज। जॉन तुरंत ही एक झटके में इस स्टोन को लेकर पीछे की तरफ आ जाता है, जो देखकर हेसांग चिल्लाते हुए कहता है, लड़के जो तुम मौत की तलाश में हो। हेसांग जो सबसे तेज स्पीड के साथ आगे बढ़ा था, जोयान को इस स्टोन को लेते हुए देखकर वो गुस्से में आ जाता है। उसका चेहरा तुरंत ही क्रुएल्टी में भर चुका होता है। उसकी राय में तो जॉन बिल्कुल भी यहाँ पे उल्लेख के लायक नहीं था। भले ही जॉन के पास कुछ ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं, लेकिन अगर वो सीधा एक्शन लेता है तो वो जॉन को टुकड़ों में फाड़ देगा। लेकिन फिर भी उसे उम्मीद नहीं थी कि जॉन यहाँ पे उसे नाराज करने की जहमत उठाएगा। यहाँ तक कि डेमोनिक स्पिरिट सेक्ट को नाराज करने के बाद न केवल जॉन अपनी लाइफ बचाने के लिए नहीं भागा, बल्कि उनके मुंह से उनका शिकार छीनने की हिम्मत करता है। निसंदेह जियोयान के इस बिहेवियर ने सांग को नाराज कर दिया था। हालांकि उसकी क्रूअल धमकियों का जियोयान के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि जॉन जानता ही नहीं था डिमोनिक स्पिरिट सेक्ट है कौन और उसके ये चूतिया लोग चाहते क्या हैं। जोयान ने पहले भी एक बंदे को स्पिरिट डिवाइनिंग या ट्रांसफॉर्मेशन फ्रूट के पास बुरी तरीके से पेला था। जियान की नजर में जब जियान एक को पेल सकता है तो बाकी दस को भी पेल सकता है। इसीलिए हेसांग की आवाज को सुनकर जियान यहाँ पे स्माइल करता है और उस बॉल को मजबूती से पकड़ लेता है। जैसे यह लाइट ग्रुप जियान के हाथ के टच में आया था, पूरी तरीके से कांप उठा होता और पावरफुल एनर्जी निकलती है, जिसने पूरी तरीके से हेसांग और अदर लोगों को चौंका दिया था जो जोयान की तरफ दौड़ रहे थे। दूसरी तरफ इसी टीम के अंदर सेवन स्टार के लेट स्टेज का एक और स्ट्रॉन्ग पर्सन था, जो शुरू से ही अपनी लाइफ का टारगेट बना के इस मिस्टीरियस स्टोन को हासिल करना चाहता था। जब वो जियोयान को इसके लिए बढ़ता हुआ देखता है तो उसका तो चेहरा ही काला पड़ चुका होता है और उसके दिल में एक स्ट्रॉन्ग किलिंग इंटेंट सो होती है, क्योंकि वो यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्ग वॉरियर्स में से एक था, या कहे तो सबसे ज्यादा ही स्ट्रॉन्ग था। और इस स्टोन को हासिल करने की उसकी जो पॉसिबिलिटी थी वो बाकी के कंपैरिजन में थोड़ा ज्यादा थी। लेकिन जो यान को इस स्टोन को लेता हुआ देखकर वो जो यान को तुरंत ही मार देना चाहता था। उसके हाथ में तुरंत ही एक जायंट माउंटेन सेटरिंग एक्स दिखाई देती है और इसके बाद ये गहरी आवाज में चिल्लाते हुए जोयान के ऊपर अटैक करता है। सेवन स्टार के लेट स्टेज की पावर सीधा ही उस बेड पर वेपन के अंदर जाने लगती है। उसकी बॉडी से गहरे येलो कलर की जो कोई होती है वो बाहर निकल रही थी और उसकी मेरेडियन और बॉडी में अजीब सी झटपटाहट महसूस हो रही होती है। ये बंदा चिल्लाते हुए कहता, मेरे रास्ते से हट जाओ, मैं इसे मार दूंगा। और ऐसा कहते हुए ये बंदा जियान की खोपड़ी की झोपड़ी के ऊपर दिखाई देता है। साथ ही उसके हाथ में जो एक्स होती है वो इतनी बड़ी हो गई होती है कि मानो यह स्पेस में भी क्रैक क्रिएट कर देगी। तभी जॉन उसकी बात को सुनते हुए कहता है, लेट्स गो।
मैं अकेले तो हेल नहीं जाने वाला, तो अगर मैं जा ही रहा हूँ तो तुम भी मेरे साथ चलो। और इतना कहने के बाद जुआन के हाथ में आ जाता है उसका शानदार हैवी जुआन रूलर, जिसमें फ्लेम साइन हो रही होती है और जो यान के रूलर के एक स्लैश के साथ एक फायर ड्रैगन अपीयर होता है, जो तेज रोर के साथ आगे की तरफ उस अटैक के सामने पहुंच जाता है। ये एक्स जो जमीन और आसमान को चकनाचूर कर सकती थी, जैसे ही जॉन के फायर ड्रैगन से टकराती है तो एक तेज शॉक वेव चारों तरफ निकल पड़ी होती है। यहाँ तक कि इस शॉक वेव को महसूस करते हुए उस लेट स्टेज सेवन स्टार के वॉरियर के इंप्रेशन भी बदल गए होते हैं। उसने सीधे तौर पर खून की उल्टी कर दी होती और उसकी ताकत उतनी स्ट्रांग नहीं थी जितनी वो समझता था। बंदे को यह भी रियलाइज हो गया होता है। सच ही उसके अटैक ट्रम्प कार्ड उसकी नजर में स्ट्रांग हो सकते हैं, लेकिन ऐसा लग रहा था कि जोयान की नजर में ये अभी भी सीरियस लेने लायक नहीं थे। जॉन उसे काफी आसानी से रोक सकता था। दूसरा बेचारा जुबा केसरी की पिचकारी मारते हुए पीछे की तरफ चला गया होता है और हैरानगी से जो यान की तरफ देख रहा होता है। साथ ही वो ये भी समझ गया था कि stone of life and death के लिए कॉम्पीट करने के लिए उसने अपना जो प्लेस है वो खो दिया है। वो जियान के साथ कॉम्पीट नहीं कर पाएगा, इसीलिए वो केवल अनिच्छा से अपने दांत पीस सकता था और केवल पीछे ही हट सकता था, क्योंकि एक बार इंजर्ड होने के बाद कई लोग हो गए जो उसका फायदा उठा सकते हैं। आखिरकार उसने अपने जैसी पावर वाले कई लोगों को मरते हुए देखा था। यहाँ तक कि उसके लिए सेवन स्टार तक पहुंचना काफी ज्यादा मुश्किल था। उसके पास काफी सारे हेवनली ट्रेजर्स थे, काफी सारी अच्छी अच्छी टेक्निक्स, तो वो यहाँ पर मरकर ये सब बर्बाद तो नहीं करना चाहता था। दूसरी तरफ दूसरी तरफ जोयान जोयान के पास जो ट्रेजर्स थे वो कहा जा सकता है कि किसी के भी स्ट्रॉन्ग वॉरियर के कंपैरिजन में बेहद शानदार थे। फिर इसके अलावा जोयान के पास बारबेरियन बॉडी टेक्निक है जो अपने आप में एक स्ट्रॉन्ग फिजिकल बॉडी को रिप्रेजेंट करती है, जिसके बाद जोयान हेवन ह्यूमन फ्यूजन को भी कास्ट कर सकता है। इसीलिए जोयान की strong physical body barbarian technique के साथ मिलकर एट स्टार के वॉरियर के साथ कॉम्पीट कर सकती है। इसीलिए जोयान इस बंदे को पीछे खदेड़ने के बाद तेजी से मुड़ता है उस जगह पर जहां पे लाइफ डेथ स्टोन था। हालांकि यहाँ पे लोगों को आपस में लड़ता हुआ देखकर जॉन इन लोगों के मौके का फायदा उठा सकता था, लेकिन ये लोग भी इतने चूतिया नहीं थे। ये जॉन को उस स्टोन की तरफ भागता हुआ देखकर अपनी बैटल को बीच में रोकते हुए कहते भाई रुक जाना, अपन तो बाद में लड़ लेंगे, पहले इसको पकड़ते हैं। और ऐसा कह के मौन अंडरस्टैंडिंग के साथ ये जॉन की तरफ दौड़ पड़ते हैं। हालांकि ये लोग आपस में लड़कर कुछ इंजर्ड भी हो चुके थे, लेकिन आइटम को देखकर कोई भी पीछे नहीं रहना चाहता था। और इस सीन को देखकर जो यान अपने पैरों को धीरे से हवा में थप थपाता है और उसके पैरों के नीचे शानदार फायर ड्रैगन अपीयर होता है जो उसे लाइफ डेथ स्टोन की तरफ बढ़ा रहा होता है। साथ ही रास्ते को सील करने वाले जो लोग थे वो सीधे तौर पर अलग हो चुके होते हैं, लेकिन इससे पहले कि वो ऐसे तरीके को देखते हुए लेकिन इससे पहले कि कोई जुआन के पास तक आ पाता, जुआन उस स्टोन के सबसे क्लोज एरिया तक पहुंच गया होता है। दूसरा सांग एक बार फिर से चिल्लाते हुए कहता है, लड़के अगर तुमने उस स्टोन को टच भी किया तुम जान से मार दिए जाओगे, तुम्हारा खानदान खत्म कर दिया जाएगा। जो देखकर जॉन कहता है खानदान का क्या है, जब तक खड़ा हूं खड़ा कर लूंगा खानदान को फिर से, पर यह स्टोन तो आज मैं ही लेकर जा रहा हूँ। और ऐसा कहते हुए जोयान लौंडे को इग्नोर करते हुए, पीछे के लोगों को इग्नोर करते हुए, सभी के गुस्से को इग्नोर करते हुए सीधा ही जाकर उस स्टोन को पकड़ लेता है। जिसके बाद राइटर तुरंत ही कहता है भाइयों मुझे गालियां मत दो, मैं अपनी पूरी मेहनत कर रहा हूँ, मैं कालीन को मरने नहीं दूंगा, मैं उसे फिर से जिंदा कर दूंगा। तुम सब बताओ तुम उसे कैसे जिंदा कराना चाहते हो। और महन का घोड़ा ये ज्ञान दे रहा है, सॉरी ये कह रहा है कालीन को जिंदा कर देगा, बताओ कैसे जिंदा कराना चाहते हो तुम लोग। तो अब तो ये लिख चुकी है तो पता नहीं कैसे जिंदा कराया है, अपन तो पढ़ के देखेंगे, मतलब कालीन जिंदा हो जाएगी आगे। हालांकि दूसरी तरफ सभी लोगों ने भी अपने अपने अटैक चार्ज कर दिए होते और ये सभी अटैक जॉन की बॉडी पे पड़ने वाले थे। आसपास की जगह लगातार कांप रही होती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं उसी टाइम पे लिंगजी और ये, ये तुरंत ही अपेयर होते हैं और लिंगयुन और डोंगवांग सेक्ट के अदर लोग जो एकजुट होकर एक strong light energy shield create कर देते हैं। और काफी सारे लोगों की इनफाइनाइट फाइटिंग क्वी के कारण ये जो शील्ड थी ये इतनी वीक भी नहीं लग रही थी, ये लगातार फूटते हुए काफी सारे अटैकों को झेल जाती है, जिसके कारण जोयान ने थोड़ी सी सांस ली होती है और स्टोन को पकड़ लिया होता है। स्टोन पकड़ते ही अचानक ये क्रैक की आवाज आती है, लेकिन तभी अचानक ही ये जो स्टोन होता है एक बार फिर से जॉन के हाथ से छिटल कर वेस्ट की तरफ चला गया होता है, जो देखकर तो जॉन गुस्से में नाराज होते हुए अपने हाथ को एक क्लॉ में चेंज करता है और कोल्ड इंप्रेशन के साथ चील के पंजे की तरह इस रेड कलर के लाइफ एंड डेथ स्टोन को स्ट्रॉन्ग तरीके से पकड़ लेता है। साथ ही स्पेस में चारों तरफ एक जाल सा बन गया होता है जो एक पिंजरे की तरह होता है, जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है मेरे पास आओ। जॉन के सक्शन फोर्स के कारण लाइफ और डेथ ऐसा लग रहा होता है ये स्पेस में धंसा हुआ था, लेकिन इसे जॉन बाहर निकाल रहा था और ये स्टोन जॉन की हथेली की तरफ आ गया होता है। जॉन ने इस बार इसे इतनी कसकर पकड़ रखा था कि ये चाह कर भी उसके चंगुल से आजाद नहीं हो सकता था, लेकिन जैसे ही जॉन इसमें बल लगा था अचानक ही जॉन के प्रेशर बदल जाते हैं। जॉन ने देखा था कि इस स्टोन को दूसरी तरफ से भी किसी बंदे ने कसकर पकड़ लिया होता है और वो जॉन की तरफ देखते हुए कहता है अरे ये ट्रेजर केवल तुम अपने पास ही रखना चाहते हो, क्या तुम हम सभी लोग को चूतिया समझते हो? इस फैमिलियर फेस को देखकर जोयान अचानक ही अपने नजर उठाता है। यह कोई और नहीं बल्कि जुआन बिंग सेक्ट से बिंग चैन होता है जो सेवन स्टार के लेट स्टेज पर होता है। जॉन की नजरों को देखते हुए विंग चैंग यहाँ पे कोल्ड स्माइल के साथ स्माइल करता है और राइट हैंड को फिस्ट में क्रिएट करते हुए जॉन के खोपड़े के झोपड़े पर बजा देता है। ऐसा लग रहा था उसने स्ट्रेटजी बनाई थी कि वो जॉन के सिर को केवल एक ही अटैक में उड़ा देगा। तभी जॉन तुरंत ही उसके इस अटैक को देखते हुए कहता है मौत की तलाश। जॉन की आंखों से एक कोल्ड लाइट ग्लो होती है और इसके बाद जोयान का हाथ हल्का सा ग्लो होता है और फिस्ट अटैक के टकराते ही एक टन्न की आवाज आती है और सामने दिखाई देता है फायर रूलर। इस ब्राइट फायर रूलर को देखकर विंग चैंग के इंप्रेशन बदल गए थे और वो अपने फिस्ट को पीछे खींच लेता है, लेकिन तभी जोयान का रूलर सीधे उसके खोपड़ी की तरफ बढ़ जाता है, जो देखकर विंग चैंग तुरंत ही कहता है बास्टर्ड, और वो ना चाहते हुए भी इस स्टोन को छोड़ देता है।
और पीछे हट गया होता है, लेकिन जैसे ही विंग चैंग यहाँ से जाता है, जोयान इस रेड स्टोन को कसकर पकड़ लेता है और जॉन के हाथ में खतरनाक फ्लेम अपेयर होती है, जो इस स्टोन के पूरे के पूरे रेजिस्टेंस को या प्रतिरोध को गायब कर देती है और इसे सप्रेस कर देती है। इसके रेजिस्टेंस को गायब होते हुए देखकर जॉन थोड़ा सा रिलैक्स फील करता है और उसे अपनी स्टोरेज रिंग में रख लेता है। उसी टाइम पे उसकी बॉडी से खतरनाक ऑरा रिलीज होता है और कलरफुल फ्लेमों ने जॉन की पूरी की पूरी बॉडी को घेर लिया होता है, जो सीन अपने आप में काफी ज्यादा सरप्राइजिंग था। यहाँ तक कि डोंग वांग सेक्ट से ए और लिंगयुन सेक्ट से लिंगजी भी ये सीन को देखते हैं तो हैरान हो जाते हैं। जॉन के इंप्रेशन इन लोगों की तरफ देखते हुए काफी ज्यादा सॉफ्ट होते हैं। ऐसा लग रहा था कि जॉन इन लोगों की पर्सनल पावर से नहीं डरता, लेकिन अगर ये सभी लोग एक साथ इकट्ठा हो जाए तो ये अभी भी जॉन के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते थे। लेकिन क्योंकि जॉन इतने सारे लोगों से डरता नहीं है तो एक चीज तो थी और वो ये थी कि जॉन चाहे इन्हें हरा पाए या ना हरा पाए, जॉन अपनी जान तो बचा ही सकता है। साथ ही ये भी कंफर्म नहीं था कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा, लेकिन हालांकि जॉन की ताकत उतनी स्ट्रांग नहीं है, लेकिन वो अपने पीछे जुआंग विंग सेक्ट पर बिल्कुल भी काइंडनेस नहीं रखता। साथ ही जुआन बिंग सेक्ट भी जॉन को देखकर थोड़ा सा तो डरा होगा ही, क्योंकि इस बात की तो कोई भी गारंटी नहीं दे सकता कि अगर ये बंदा नाराज होता है तो क्या क्या कर सकता है। दूसरा जॉन को भी पता था कि सभी लोग फ्यूचर में भी उसके लिए प्रॉब्लम बन सकते हैं, तो जॉन कभी भी अपने लिए प्रॉब्लम पीछे नहीं छोड़ना चाहेगा। अगर जॉन के पास मौका है तो वो इन सभी परेशानियों को यही खत्म करना चाहेगा। और ये सोचते हुए जोयान सबसे पहले जॉन बिंग सेक्ट के लोगों को देखता है। इनकी तरफ देखते हुए जॉन के इंप्रेशन काफी कोल्ड हो गए थे, क्योंकि विंग चैंग की ताकत जो सेवन स्टार के लेट स्टेज के आसपास थी, उसे देखकर जॉन जानता था कि इनसे डील करना आसान नहीं होगा। लेकिन क्योंकि सामने से बिंग चैंग ने जॉन के ऊपर पहले ही अटैक कर दिया था, जॉन पीछे नहीं हटता और उसके साथ फाइट के लिए दौड़ पड़ता है। जोयान को अपनी तरफ अटैक करता हुआ देखकर विंग चैंग थोड़ा सा सरप्राइज होता है, लेकिन वो अपनी पावर को कंडेंस करते हुए जॉन के अटैक को रोकता है। लेकिन बेचारा मुन्ना प्यारा जॉन के अटैक से टकराकर लगभग दस कदम तक पीछे की तरफ गया था। यहाँ तक कि उसकी बॉडी में एनर्जी और ब्लड का फ्लक्चुएशन भी तेज हो जाता है, जिसके इंप्रेशन उसके चेहरे पर देखे जा सकते थे। हालांकि जॉन भी कुछ कदम तक पीछे की तरफ तो गया होता है, लेकिन इस अटैक में साफ दिख रहा था कि जो यान का जो पल्ला था वो भारी था। हालांकि यहाँ पे विंग चैंग ने जॉन से लड़ने की हिम्मत इसलिए की थी क्योंकि उसे लग रहा था कि जॉन चारों तरफ से दुश्मनों से घिरा हुआ है, इसीलिए जॉन प्रेशर में होगा और कभी भी उसके ऊपर अटैक नहीं करेगा। लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी कि जो यान इस टाइम पे भी उसके ऊपर अटैक कर सकता है। यहाँ तक कि जॉन के तरीकों ने उसे कांपने पर मजबूर कर दिया था। इसीलिए विंग चैंग यहाँ पे जॉन से लड़ने का फैसला करने के बजाय पीछे हटना ही सही समझता है। हालांकि जैसे ही विंग चैंग पीछे की तरफ हटता है, अचानक ही आवाज आती है, कहाँ जा रहे हो? और इस कोल्ड आवाज को जैसे ही वो पीछे सुनता है, उसे हवा में बेहद तेज गर्माहट महसूस हुई थी, जिसे देखकर विंग चैंग का रंग ही बदल जाता है और वो तुरंत ही अपनी फाइटिंग क्वी को अपने हाथों में कंडेंस करता है और उन्हें आगे बढ़ाते हुए जॉन के अटैक को रोकता है। लेकिन इस टाइम पे जॉन का अटैक विंग चैंग की चेस्ट से जाकर टकराता है और बेचारा दस मीटर तक पीछे उड़ता हुआ गया था। उसने देखा था कि जॉन एकदम टिप टाप उसके सामने खड़ा हुआ होता है। विंग चैंग ने अपने दांत पीस ले होता और तुरंत ही कहा होता है, जो यान।
दोस्तों जॉन इंप्रेशनलेस तरीके से उसे देख रहा होता है और जॉन की बॉडी में चमक रही फ्लेम है जो यान को किसी गॉड की तरह रिप्रेजेंट कर रही होती है। तभी जॉन तुरंत ही कहता है, क्योंकि तुम मुझे मारना चाहते हो, अगर मैं तुम्हें मारता हूँ तो क्या ही समस्या है। दूसरा विंग चैंग जो कुछ सोचता है वो मदद नहीं कर सका होता, लेकिन उसकी आंखें सिकुड़ चुकी होती है। जो यान के मुंह के कोने पर एक खतरनाक स्माइल होती है और भयानक पावर जो यान की हथेलियों में इकट्ठा होने लगती है। तभी विंग चैंग हंसते हुए कहता है, तुम मुझे मारना चाहते हो सिक्स स्टार डाउनी की पावर के साथ, क्या ऐसा नहीं है कि तुम अपनी स्ट्रेंथ को कुछ ज्यादा स्ट्रॉन्ग समझते हो? यह बंदा कुल मिलाकर गुस्से में बौखला गया होता है और पागलों की तरह हंस रहा होता है, लेकिन जैसे ही वो आगे बढ़ने वाला था उसके पीछे उसे एक स्ट्रॉन्ग तेज एयर महसूस होती है। इस टाइम पे जॉन बिंग सेक्ट से विंग चैंग को भी खतरनाक खतरे का एहसास हुआ होता है। उसने देखा होता है कि आसपास की एरिया या स्पेस में ब्लैक लाइंस दिखाई दे रही हैं जो यान की स्पिरिचुअल पावर होती है, जो पहले से ही बहुत पावरफुल थी, और जॉन की स्पिरिचुअल अटैक का सामना करते हुए विंग चैंग भी काफी ज्यादा हैरान होता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि जॉन की स्पिरिचुअल पावर उसके ऊपर इतना ज्यादा दबाव डालेगी। उसे पता था कि अगर ये कंटिन्यू रहा तो देर सवेर वो जॉन के हाथों हैवीली इंजर्ड हो जाएगा। वो तुरंत ही कहता है, मुझे ऐसा लगता है कि अब मैं तुमसे और देर तक नहीं उलझ सकता। वास्टर्ड, मुझे ये उधार याद रहेगा, देर सवेर तुम्हें इसकी कीमत चुकानी होगी। और इतना कहने के बाद वो तेजी से चिल्लाता है और अपनी पूरी पावर को कंडेंस करते हुए जॉन के स्पिरिट अटैक पर अटैक करते हुए फुल स्पीड के साथ पीछे की तरफ उड़ गया होता है। साथ ही आगे की तरफ दौड़ते हुए विंग चैंग थोड़ा सा रिलैक्स महसूस करता है, लेकिन अचानक ही उसे महसूस होता है मानो जैसे उसके बॉडी के सभी रोंगटे खड़े हो चुके हो। जैसे उसे एक खतरनाक फीलिंग महसूस हुई थी, वो देखता है पीछे का फायर रूलर जो घूमता हुआ उसकी तरफ बढ़ रहा था, जिसने विंग चैंग को खतरे का एहसास कराया होता है। जिसके बाद एक घोस्ट वॉइस उसके कानों में आती है, बिल्कुल अच्छा नहीं, क्या तुम ऐसे ही भाग जाना चाहते हो? अपने पीछे की हलचल को महसूस करते हुए विंग चैंग के इंप्रेशन बदल गए थे, क्योंकि जॉन की उम्मीद स्पीड उसकी उम्मीद से परे थी। विंग चैंग यहाँ पे सबसे पहले रिएक्ट करता है और उसकी बॉडी की फाइटिंग कोई अचानक ही बढ़ गई होती है। हालांकि इससे पहले कि वो फ्लेम मंत्रा को आई मीन इससे पहले कि वो अपने डूकुई पावर को कंडेंस कर पाता, फायर रूलर चुपचाप उसके पीछे आकर गिर गया होता है और ये खतरनाक पावर एक रिवर की तरह उसकी बॉडी के अंदर जाने लगती है। और ये झटका इतना भारी था कि उसका बेचारे का चेहरा तुरंत ही लाल हो गया होता है और मुंह से खून बहने लगा होता है। बेचारा पीछे की तरफ धड़कता हुआ जा रहा होता है और रास्ते में कुछ बदकिस्मत लोग भी होते हैं जो इस टक्कर के इम्पैक्ट के कारण इंजर्ड हो गए थे और मुंह से खून की उल्टियां करना शुरू कर चुके थे। साथ ही जिसका भी चेहरा खून से भरा हुआ होता है, बड़ी मुश्किल से घूमते हुए वो जो यान की तरफ देखते हैं और थोड़ा सा उदास होते हैं। इस समय जोयान को भी थोड़ा सा खतरा महसूस होता है। जोयान तुरंत ही अपने रूलर को वापस बुलाता है और जॉन को तुरंत ही एक तेज भनभनाहट की आवाज महसूस होती है, जिसे सुनते ही जॉन तेजी से पलटता है और उसे पता चलता है कि उसके ऊपर अटैक किया गया था और ये कोई और नहीं बल्कि जिंगुआन सेक्ट से जिनबैंग होता है। आसपास काफी सारे स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं, सभी के चेहरे गुस्से से भरे हुए थे और वो जॉन की स्टोरेज रिंग को देख रहे होते हैं जिसके अंदर लाइफ डेथ स्टोन था जिसे हर कोई पाना चाहता था।
इस सीन को देखकर जॉन मदद नहीं कर सका, लेकिन चेहरे पर एक अजीब स्माइल होती है, क्योंकि जॉन काइलिन को लेकर काफी टेंशन में था और वो चाहता था कि उसे जल्द से जल्द ठीक किया जाए। इसीलिए लाइफ डेथ स्टोन तो जॉन किसी को किसी भी हालत में नहीं दे सकता था। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इस स्टोन को चाहते थे, लेकिन यह जॉन के लिए बहुत मुश्किल होगा कि वो अगर यहाँ से भागना चाहता है तो भाग जाए। जॉन तुरंत ही कहता हालांकि मुझे ये स्टोन मिल गया, लेकिन ऐसा लगता है कि मैं एक स्ट्रॉन्ग प्रॉब्लम में हूँ। हालांकि जब तक अदर लोग या स्ट्रॉन्ग लोग मुझ पर अटैक नहीं करते तब तक ये देखा जा सकता है। हालांकि जॉन ने विंग चैंग को हरा दिया था, जिससे कुछ वीक लोग अपने आप ही डर कर सहम गए होते हैं। हालांकि उनमें जॉन से लड़ने की पावर हो सकती थी, लेकिन स्ट्रॉन्ग लोगों को हराता हुआ देखकर वो ऑब्वियसली अपने मोरल को पहले से ही डाउन पाते हैं। हालांकि किसी ने यहाँ पे एक्शन तो नहीं लिया होता जो यान के खिलाफ, लेकिन वो यहाँ पे किसी लीडर को अपेयर होने का वेट कर रहे होते हैं, साथ ही गुस्से से जॉन को देख रहे होते हैं। लेकिन क्योंकि ये सभी लोग अलग-अलग एरिया या क्लेन से बिलोंग करते थे, कोई भी एक साथ आने को भी तैयार नहीं था। दूसरी तरफ जॉन को भी पता था कि यहाँ पे हर कोई क्या सोच रहा है, इसीलिए जॉन तुरंत ही कहता है मुझे पता है कि हर कोई लाइफ डेथ स्टोन में इंटरेस्ट रखता है, मैं ये भी जानता हूँ कि मैं इसे प्रोटेक्ट नहीं कर सकता, इसीलिए मैं इसे अब और नहीं चाहता। और इतना कहने के बाद जॉन उस स्टोरेज रिंग से उस रेड स्टोन को निकालता है। जॉन के हाथों में लाइफ डेथ स्टोन को देखकर सभी लोग एक्साइटेड हो जाते हैं। तभी जॉन उस स्टोन को हवा में फेंक देता है। ये देखकर कोई भी अब खुद को रोक नहीं पाता और सभी लोग इस स्टोन की तरफ दौड़ पड़े होते हैं, जिसके अंदर अजीब फायर एट्रीब्यूट की स्पेशल पावर थी। और इसी टाइम पे जोयान भी हंसते हुए तेजी से आगे की तरफ बढ़ रही इन ताकतों के बीच के डिफरेंस का फायदा उठाते हुए जल्दी से पीछे हट गया होता है। और जैसे ही जॉन पीछे हटा होता है इनके घेरे से, लाइफ डेथ का स्टोन जो हवा में होता है और सेवन स्टार का डाउडी लेवल का लेटेस्ट स्टेज का बंदा जो उस तक पहुंच गया था, वो तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है मुझे ये मिल गया। लेकिन इससे पहले कि बेचारा उसे पकड़ पाता, उसके आसपास के स्टोन स्ट्रॉन्ग लोगों ने उस पर अटैक कर दिया होता है और देखते ही देखते बेचारा खून की ड्रॉप्स में बदल गया होता है। दूसरी तरफ ये जो स्टोन होता है ये फायर एट्रीब्यूट के ऑरे को अनलेस करते हुए हवा में धीरे धीरे मद्दा पड़ने लगता है और सभी के सामने एक नॉर्मल से स्टोन में बदल जाता है, जिस पे स्ट्रॉन्ग फ्लेम जल रही होती है, जो देखकर सभी लोग तुरंत ही कहते हैं क्या ये लाइफ और डेथ का स्टोन नकली है। इस सीन को देखकर कोई दंग रह गया होता है। इनमें से किसी को उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में इस टाइम पे जोयान द्वारा उन्हें धोखा दिया जाएगा और ये फ्लेम से जलता हुआ एक नॉर्मल सा स्टोन था। लेकिन जब ये ताकतवर लोग जोयान की तरफ देखते हैं तो जोयान पहले से एक छोटे से ब्लैक डॉट में बदल चुका होता है और यहाँ से नौ दो ग्यारह और रफू चक्कर हो चुका होता है। तो चलो गाइस, अब इस एपिसोड को यहीं पे एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या होने वाला है। क्या वास्तव में यह स्टोन जोयान के पास ही रहेगा या फिर से इस स्टोन को लेकर कोई ना कोई बैटल स्टार्ट हो जाएगा। तो जो भी होगा नेक्स्ट एपिसोड में होगा। तो bye bye three family, good afternoon, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे।